जमीन के अंदर उगने वाला ये फल शरीर के लिए बेहद लाभकारी और गुणकारी है। खून के कमी को दूर करने के साथ ये स्वादिष्ट फल अनेक बीमारियों में रामबाण का काम करता है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं गाजर की, जिसके तमाम औषधीय लाभ हैं। ये एक ऐसा फल है जो पोषक तत्वों से भरपूर है। ये अनेकों बीमारियों को न केवल शरीर से दूर करता है, बल्कि शरीर को बीमारियों से लड़ने के लिए क्षमता भी प्रदान करता है। इसका सेवन सलाद, सब्जी, जूस और अचार में भी किया जाता है। आइए जानते हैं इस विशेष सलाद के रूप में मशहूर फल को लेकर आयुर्वेदिक एक्सपर्ट क्या बता रहे हैं।
गाजर तो सब लोग इस्तेमाल करते हैं, कोई सब्जी बना के करता है, कोई अचार, चटनी, जूस, हर फॉर्म में लेते हैं और हर तरीके से फ़ायदेमंद है वो। जो गाजर होता है उसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में न्यूट्रिएंट्स होते हैं, जैसे विटामिन ए होता है, विटामिन सी होता है, विटामिन के है, पोटेशियम है। तो ये सब जो बॉडी के लिए इम्यूनिटी को बढ़ाते हैं, बहुत अच्छा इम्यूनिटी बूस्टर होते हैं। दूसरी चीज़ क्या है, आंखों के लिए इसमें बीटा कैरोटीन बहुत ज़्यादा मात्रा में होता है, तो आंखों की रोशनी बढ़ती है, मैकुलर डिजनरेशन को भी कम करता है। बोन के लिए बहुत अच्छा है क्योंकि इसमें बहुत अधिक मात्रा में कैल्शियम है और फॉस्फोरस वगैरह मिलता है। ये जो बी पी है उसको कम करता है क्योंकि इसमें पोटेशियम बहुत अच्छी मात्रा में होता है, मतलब रेगुलेट करता है। और दूसरी क्या है, इसमें नाइट्रेट बहुत ज़्यादा मात्रा में होता है, तो ये बी पी जो रक्त वाहिनियाँ होती हैं उनको चौड़ा करता है, उससे भी बी पी रेगुलेट होती है। अगर किसी को एनीमिया है, खून की कमी रहती है, तो वो भी आयरन का खूब भरपूर मात्रा में आयरन के लिए गाजर का सेवन कर सकते हैं। डायबिटीज़ वाले भी इसका प्रयोग कर सकते हैं। किसी का पेट साफ नहीं होता तो ये फाइबर रिच होता है, तो पेट साफ करने में प्रयोग कर सकते हैं। अगर किसी को हार्ट की प्रॉब्लम है तो उसके लिए बहुत अच्छा है क्योंकि कोलेस्ट्रॉल, जो बैड कोलेस्ट्रॉल होता है उसको कम करता है। ओरल हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा है। अगर किसी का ओरल हेल्थ खराब, अगर इम्यूनिटी बढ़ानी है तो उसका प्रयोग करना चाहिए। अगर किसी को प्रोस्टेट कैंसर है या आंतों का या पेट का कैंसर है तो उसमें भी बहुत हेल्पफुल होता है ये। जो असमय झुर्रियाँ आती हैं या बाल गिर रहे हैं तो उनको भी इसका प्रयोग करना चाहिए क्योंकि एंटीऑक्सीडेंट की मात्रा इसमें बहुत ज़्यादा होती है। लेकिन किसको प्रयोग नहीं करना चाहिए, अगर किसी को शुगर तो मात्रा से अधिक प्रयोग इसका ना करें क्योंकि इसमें कुछ मिठास तो होती ही है। और अगर किसी को बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है, पित्त प्रकृति वाले, वो भी इसका प्रयोग कम मात्रा में करें।
राजकीय आयुर्वेदिक चिकित्सालय नगर बलिया की चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर प्रियंका सिंह ने कहा कि जमीन के अंदर उगने वाला गाजर पोषक तत्वों का भंडार है। ये आंखों की रोशनी बढ़ाने के साथ अनेकों बीमारियों में बेहद फायदेमंद है। इसका प्रयोग अनेकों प्रकार से किया जाता है, जो शरीर के लिए बेहद लाभकारी माना जाता है। local eighteen Ballia से सदानंद की रिपोर्ट। इस वीडियो में दी गई जानकारी डॉक्टर अनुसार है। local eighteen इसकी पुष्टि नहीं करता है।